अमवोमन इसकिन पर नैचरल फैट की एक पतली सी परत होती है जो इसकिन में नमी को बरकरार रखती है इसकिन को कोमल बनाने में help करती है जब यह नमी धीरे कम होने लगती है तो हम इसको ड्राय स्किन या रूखी तो जहते हैं हेलो गैज वल्कम बैक टू मैं चैनल इजलाइब विद्वर्शा तो स्वागत हूं एक बार फिर से एक नए डियाइवाई या काफी टाइम के बाद मैं डियाइवाई कर रही हूं तो एक नए डियाइवाई के साथ कारण होते हैं जो आपके स्किन रूखी सुखी बेजान हो जाती है आज किसी भी प्रोड़क्ट के बारे में बात नहीं होगी आज हम डियाइवाई के बारे में बात करेंगे और मैं इसके रीजन्स बताऊंगे और इनको आप कैसे ठीक कर सकते हैं तो चलिए वीडियो शु शबसे पहले आपको यह ऐसा परड़क्ट यूज करते हैं जो कि आपके स्किन के लिए ठीक नहीं है तो जब भी कोई प्रोड़क्ट यूज करते हैं आपको ध्यान रखना है कि अगर के स्किन्ट तैप आपक कैसा है कि of c. अ. उसित करेंगे तो आपके स्किन ड्राग हो सकत बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो सकती है अगर आपके स्किन पर एक्जिमा या सोराइसे से तो ड्राय स्किन होना आम बात है और साथ ही साथ जिन लोगों की बढ़ती हुई एज बढ़ने लग जाती है तो जो हमारे स्किन पर फैट नाचुरल फैट के लेयर होती है वह धीरे थी साथ जो लोग ऐसी एर कंदिशनल में सोते हैं उनको भी बहुत जारादा जरूरत होती है अगर वह इसकिन को अच्हीं तरीके से मौस्टराइज नहीं करते हैं नमी वाली चीज़ने यूज नहीं करते हैं तो रात भर आप एसी में सोते हैं इस वजह से भी आपको राय स्कि के प्रॉब्लम होती है और एसी में जब आप सोते हैं तो वो सारी नमी को सोख लेता है इस वज़े से आपको ड्राय स्किन के प्रॉब्लम हो जाती है साथ ही साथ जो लोग बहुत देर तक नहाते हैं कुछ लोग क्यादा तो यह गंटे नहाते हैं बातरूम में और गरम पानी से उनकी भी स्किन बहुत जादा चांसे होते हैं ड्राय स्किन के उनकी भी स्किन रुखी सुखी हो जाती है तो जादा देर नहाने के जरुवत नहीं है एक पर्टिकुलर टाइम के साथ आप नहाए साथ यह आपको गरम पानी से नहीं नहाना है गुंगुने पानी से नहान कोई scrub बिल्कुल भी यूज करना चाहिए, scrub के वज़ह से आपके skin और जादा dry हो सकती है, साथी साथ, अब बात कर लेते हैं कि आप लोगों को कौन सा ऐसा face wash है या कौन सा ऐसा moisturizer यूज करना चाहिए, कि आपके skin जो है वो, sorry, कौन सा ऐसा moisturizer यूज करना चाहिए कि आपके skin moisturizer है आपके skin में नमी जो है वो बरकर आ रहे हैं तो यहां पर मैं moisturizer की बात करूँ तो moisturizer आप यूज़ कर सकते हैं Cetaphil lotion, Lubidum lotion या फिर Curel lotion इन सब के जो है मैं pictures डाल दूँगी साथी साथ आपको description में link भी मिल जाएगा अगर आपको चाहिए या आप medical से या कॉस्माटिक शॉप से ले सकते हैं या फिर अगर आपकी बहुत ज़्यादा ड्राय स्कीन है तो आप वैसलीन यूज़ कर सकते हैं वैसलीन petroleum jelly जो आती है वह best option है अब बात कर लेते हैं dry skin वालों के लिए अगर आप पैसे नहीं खर्च करना चाहते हैं और घर में ही DIY यूज़ करना चाहते हैं तो मैं आपको बता दू सबसे पहला चीज जो है वह हनी हनी आपका organic होना चाहिए यह चीज आपको ध्यान रखनी है हनी आपका organic होना चाहिए इसके बाद हर दिन आप आपको दस मिनट अपने फेस पर हनी अपलाए करना है उसको इस तरीके से मसाज करनी है इस तरीके से रब करना है दस मिनट तक आपको अपने फेस पर रखना है जब आप इस तरीके से डैब डैब करेंगे तो आपके skin का blood circulation बढ़ेगा हनी जो है वह अंदर तक अच्छे से हनी इस्तमाल कर सकते हैं सेकंड चीज है आप दूध की मलाई यूज कर सकते हैं सबसे बेस्ट तरीका है आपको क्या करना है दूध की मलाई को निकालना है अगर आप चाहते हैं कि कैसे यूज करना है तो इसी चैनल पर मेरा मैंने ये वीडियो बनाया हुआ है आप वहां ज और अगर आप चाहते हैं कि मलाई चेहरे पर नमी तो बरकरार ही रहे साथ ही साथ आपके स्किन भी ग्लॉइंग दिखे खुबसूरत दिखे तो आप उसमें एट कर सकते हैं बिल्कुल थोड़ा सा एक पिंच के करीब तर्मरीक यानि की हल्दी और अगर आपको यह डर है कि आ वाइल टर्मरीक यूज कर सकते हैं उससे आपका जो चेहरा है वो बिल्कुल भी पीला नहीं होगा क्यूंकि उसमें कलर वह बहुत जादा नहीं छोड़ती है और ग्यानिक खल्दी या वाइल टर्मरीक यूज कर सकते हैं तो आपके स्किन में नमी तो बरकरार रहेगी ही ड प्राइसिस की प्रॉब्लम है तो आप डॉक्टर की है ले सकते हैं या मेरे पास एक छोटा सा नुस्खा है आपको क्या करना आपको बादाम तेल लेना है बादाम रोगन बादाम तेल लीजे और उसमें आपको यूज करना है जैनरिक एसेंशियल ओयल की दो तीन ड्रॉप जादा नहीं जैनरिक एसेंशियल लीजे उसमें जो होती है इंटी बैक्टिरियल प्रॉपर्टीज होती है तो वह आपके चहरे के जो भी फंगल इंफेक्शन वगरा हुए होंगे उसको ठीक करने में बहुत हल्प करता है तो आप उसे भी दोनों को मेक्स करके आप अपने से ही पोच लीजिए उसको दोना नहीं है आप रात में यूज कर सकते हैं आपको अपने फेस पेस तरीके से मसाज करनी है उसके बाद किसी कॉटन से आप उसको अच्छे से निकाल लीजिए और पिर आप रिलाक्स हो जाए चौथी सबसे इंपोर्टन और सबसे असान सा तर लीजिए उसको थोड़ा सा एक्टिवेट कीजिए मैग्स कीजिए और आप अपने फेस पेस तरीके से मसाज कीजिए कम से कम 2-3 मिनट तक जब अब अच्छे तरीके से मसाज करोगे तो तो वह पूरी तरीके से अंदर इब्साब हो जाएगा आपके स्किन कराइगा और तो यह था यह चोटी चोटी टिप्स थे अगर आप इन्हें फॉलो करते हैं तो आप देखेंगे कि आपके चहरे पर जो भी ड्राइनेस है ड्राइनेस दूर हो जाएगी अगर आपकी स्किन खिची खिची रहती है तो वह भी ठीक हो जाएगी तो उमेद है कि आप सबको